और इस वर्तवान समय जो राजस्थान का इसी चार वर्षों के समय में ऐसा राजस्थान में कभी किसी ने सुना देखा नहीं ऐसी विवस्ता जिसमें प्रस्टाचार हो तो व्यापक रूप अत्याचार है तो व्यापक शुरूप उसी के साथ साथ में गुंडा कर दी है तो व्यापक्सरू हर छेत्र में किसी भी छेत्र में चले जाएं कहीं भी कोई जन्ता को सुख नहीं है हर छेत्र में बुरा हाल राजराजस्थान का है इसलिए इस यात्रा का कारिक्रम और इस यात्रा को आगे बढ़ाने का विचार भारत्य जंता पार्टी ने किया क्योंकि भारत्य जंता पार्टी के वर संता प्राप्ति के लिए संता में नहीं आती है भारत्य जन्ता पार्टी राजस्थान वे देश की सेवा के लिए ही सत्ता में हैं और देश की सेवा के लिए ही संगठन राजनितिक संगठन के माध्यम से कारिय करती है चाहिए भले या कॉंग्रेस की सरकार हो लेकिन समय समय पर जब भी जनता पर अत्याचार होता है जहां भी हमारे माताओं भेनों की इजद लूटी जाने की प्रियास किया जाता है इन कॉंग्रेस के गुंडागर्दी के लोगों के माध्यां से जहां भी यहां पर अवेद रूप से भूमी के आवंटन किये जाते हो जहां भी यहां पर खनन के काम ऐसे अवेद रूप से उनका दुर्प्योग किया जाता हो चाहिए यहां पर छात्रों के साथ में अन्याय करते हैं कॉंग्रेस सरकार जो कि बार बार पेपर के इंग होता है इन बच्चों के भौई से को उजाड़ने का जो काम ये कॉंग्रिस कर रही हूँ चै किसानों के कर्जमाफी की बात हो चै जनता के जै गाओं के विकास को अगे बढाने की बात हो हर चैतर में भारते जनता पार्टी जनता के साथ खड़ी हो